अब ये कहानी कितनी सच्ची है, कितनी झूठी, इसमें ना पढ़ के आइए कहानी सुनते हैं। एक kutta अपने रास्ते जा रहा होता है और रास्ते में उसे एक bhediya मिलता है। bhediya कुत्ते से पूछता है, और भाई कुत्ते, क्या हाल चाल है? तो kutta कहता है, क्या हाल होना है, जब तक मैं जवान था घर की रखवाली करता था, मालिक मुझे बराबर से खाना डालता था। अब मैं बूढ़ा हो गया, उसने मुझे घर से निकाल दिया है, मुझे भूख लग रही है और मैं दर बदर की ठोकरें खाने में मजबूर हूँ। bhediya कहता है, तुम चिंता मत करो, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें भरपेट खाना खिलाऊंगा। तो दोनों साथ चलना शुरू करते हैं। थोड़ी देर में जानवरों का एक झुंड आता है। तो bhediya कुत्ते को कहता है, जाओ देख के आओ और बताओ कौन से जानवर हैं। kutta जाता है, फ़ौरन देख के आता है, कहता है कि वहाँ पे बतखे हैं। bhediya कहता है, ना बतखे नहीं खाएंगे, उससे तो मुंह में पंख ही पंख चिपक जाएंगे। तो थोड़ा आगे जाते हैं, जानवरों का एक और झुंड आता है, कुत्ते को फिर रवाना किया जाता है। kutta वापस आके बताता है कि भाई वहाँ पे भेड़ें हैं। bhediya कहता है, नहीं यार भेड़ें नहीं खानी, उससे तो मुंह में ऊन ही ऊन चिपक जाएगी। थोड़ा आगे जाते हैं, जानवरों का एक और झुंड आता है। kutta अब की बार वापस आके बताता है कि घोड़े हैं। तो bhediya कहता है, हाँ हम घोड़े का शिकार करेंगे। तो अपने पंजे ज़ोर ज़ोर से वो ज़मीन पर रगड़ता है और फिर कुत्ते से पूछता है कि क्या मेरी दुम ज़ोर से हिल रही है? तो kutta कहता है, हाँ दुम बहुत ज़ोर से हिल रही है। फिर bhediya पंजे और ज़मीन पर रगड़ता है, फिर कहता है, क्या मेरी आंखें अंगारे जैसी लाल हो गई हैं? तो kutta कहता है, हाँ आंखें एकदम अंगारे जैसी लाल हैं। bhediya जाता है, कूदता है, एक घोड़े को मार गिराता है और दोनों अब भरपेट खाना खा लेते हैं। उसके बाद bhediya अपने रास्ते, kutta अपने रास्ते। अब kutta जा रहा होता है, रास्ते में उसको एक बिल्ली मिलती है। तो kutta बिल्ली से पूछता है, और भाई बिल्ली कैसी हो? तो बिल्ली कहती है, कैसा होना है, जब मैं जवान थी घर में चूहे पकड़ती थी तो मालिक भी मुझे बराबर से खाना डालता था, अब मैं बूढ़ी हो गई हूँ तो मालिक ने मुझे घर से निकाल बाहर किया है। kutta कहता है, तुम चिंता मत करो, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें भरपेट खाना खिलाऊंगा। तो दोनों जाते हैं, जानवरों का एक झुंड आता है, kutta बिल्ली को रवाना करता है। बिल्ली आती है, बताती है कि वहाँ पे हंसें हैं। तो वो कहता है कि नहीं यार हम हंस नहीं खाएंगे, इससे तो मुंह में पर ही पर चिपक जाएंगे। थोड़ा और आगे जाते हैं, बिल्ली आगे रिपोर्ट देती है कि भाई वहाँ पे याक का झुंड है। तो kutta कहता है, नहीं याक नहीं खाएंगे, उससे तो मुंह में बाल ही बाल चिपक जाएंगे। थोड़ा और आगे जाते हैं, जानवरों का एक और झुंड आता है। बिल्ली अब की बार लौट के बताती है कि वहाँ पे गधे हैं। तो kutta कहता है, हाँ हम गधों का शिकार करेंगे। तो ज़ोर ज़ोर से kutta अपने पैर ज़मीन पर रगड़ता है, बिल्ली से पूछता है, हाँ भाई मेरी क्या दुम ज़ोर से हिल रही है? बिल्ली कहती है नहीं। kutta कहता है, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, मैं रगड़ूंगा, तुम मुझे बताना कि मेरी दुम ज़ोर से हिल रही है। तो फिर से पैर रगड़ता है, बिल्ली से पूछता है, क्या मेरी दुम हिल रही है? तो कहती है, हाँ थोड़ी सी। kutta फिर पैर रगड़ता है, फिर पूछता है बिल्ली से, क्या मेरी आंखें अंगारे जैसी लाल हो गई हैं? तो हुई तो होती नहीं, बिल्ली की मरती क्या ना करती, कहती है कि हाँ हो गई हैं। kutta जाता है, गधे पे कूदता है, गधा उसको दुलत्ती मारता है, kutta जाके उल्टा गिरता है, आंखें उसकी बाहर आ जाती हैं। बिल्ली जाती है, कहती है हाँ अब तुम्हारी आंखें लाल लग रही हैं। तो सबक ये कि भाई अगर हमें किसी जैसा बनना है तो सिर्फ उनके actions कॉपी करना काफ़ी नहीं, उनकी capability भी हमें डेवलप करनी होगी।